हेलो दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Political Science राजनीति शास्त्र से टॉप 60 क्वेश्चंस। एक एक क्वेश्चंस आपके लिए महत्वपूर्ण है, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यह वीडियो एक टेस्ट के रूप में है, पहले आप आंसर दे दीजिएगा, उसके बाद हम लोग आंसर मैच करेंगे और जितना भी आपका मार्क्स आएगा वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर जवाब दीजिएगा। तो ये हर एग्ज़ाम के लिए, चाहे आप ट्वेल्थ के हो या कॉम्पिटिटिव लेवल के हो, इसकी तैयारी बढ़िया से कीजिएगा इस टेस्ट का। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। तो सबसे पहला प्रश्न आपका है कि भारत में किस वर्ष आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर आपातकाल लगाया गया था? ऑप्शन आपके पास है, ऑप्शन ए 1974, बी 1975, सी 1977 या डी 1978। तो बताइए आंसर क्या होगा इसका, फर्स्ट का आंसर। तो चलिए आपने आंसर दे दिया होगा। क्वेश्चन आप समझ गए कि भारत में किस वर्ष आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर आपातकाल यानी कि इमरजेंसी लगाया गया था। ऑप्शन ए 1974, बी 1975, सी 1977 और डी 1978। तो बता देते हैं इसका आंसर क्या होगा, 1975। ये आपका आंसर बिल्कुल सही है, 1975। दूसरे प्रश्न की बात करते हैं तो संविधान संशोधन का प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया गया है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 118, बी बासठ, सी तीन सौ अड़सठ, थ्री सिक्सटी एट या डी 110। बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप स्टार कर लीजिएगा। तो दूसरा का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तीन सौ अड़सठ। देखिए इस आर्टिकल के तहत क्या होता है ना कि संविधान संशोधन किया जाता है। ठीक है, तीसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। संविधान का बयालीसवां संशोधन किसके शासनकाल में पारित किया गया था? Option A Indira Gandhi, B Morarji Desai, C Rajiv Gandhi या डी चौधरी चरण सिंह। तो बताइए थर्ड का आंसर क्या होगा? जी हाँ, तो देखिए बयालीसवां संशोधन जो आपका हुआ था 1976 में हुआ था, ये भी ध्यान रखिएगा। और चौवालीसवां कब हुआ था? 1978। तो यहाँ पे बयालीसवां आपका पूछ रहा है तो आंसर आपका हो जाएगा 1976। तो ठीक है भाई, संशोधन हुआ था, पर पूछ रहा है ना कि किसके टेन्योर में हुआ था, मतलब किसके शासनकाल में, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा थर्ड का ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा Indira Gandhi. Question number four, विधि के शासन का प्रतिपादन किसने किया? ऑप्शन ए है Garner, B Laski, C Dicey या डी मोंटेस्क्यू। तो फोर का आंसर क्या होगा ये बताइएगा। गार्नर साहब जी होंगे, लॉस्की होंगे, डाइसी होंगे या मोंटेस्क्यू होंगे। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा option C is the right answer, यानी चार का answer C. Question number five की तरफ बढ़ते हैं। किस वर्ष राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ सैंतालीस, बी उन्नीस सौ तिरपन, सी उन्नीस सौ पचास या डी उन्नीस सौ तिरानवे। बताइए आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन फाइव का आंसर आपका हो जाएगा option B is the right answer 1953। Question number six की बात करें, किसे सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है? Option A Mahatma Gandhi, B Indira Gandhi, C Khan Abdul Ghaffar Khan या डी जाकिर हुसैन।
तो चलिए जल्दी से आंसर आप दीजिएगा। तो सिक्स का आंसर ऑप्शन सी, इसको भी आप स्टार कर लीजिएगा, Khan Abdul Ghaffar Khan. Question number seven की बात करते हैं। भारत में प्रथम कम्युनिस्ट मुख्यमंत्री कौन थे? Option A Jyoti Basu, B Buddhadev Bhattacharya, C M N Roy या D E M S Namboodiripad. बताइए सेवन का आंसर क्या होगा? तो सेवन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बिल्कुल सही है आपका, ज्योति बसु। क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट आपका क्या कह रहा है कि जवाहरलाल नेहरू जी का निधन किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ बासठ, बी उन्नीस सौ तिरसठ, सी उन्नीस सौ चौंसठ या डी उन्नीस सौ पैंसठ। तो एट का आंसर आपका क्या हो जाएगा बताइएगा। तो एट का आंसर आपका हो जाएगा option C is the right answer, nineteen sixty four, उन्नीस सौ चौंसठ। क्वेश्चन नंबर नाइन बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जवाहरलाल नेहरू जी का निधन 1964 में हुआ था। भारतीय जनसंघ के संस्थापक कौन थे? Option A doctor Shyama Prasad Mukherjee, B Atal Bihari Vajpayee, C Rajagopalachari या डी वीर सावरकर। तो नाइन का आंसर बताइए क्या होगा? नाइन का आंसर हो जाएगा option A doctor Shyama Prasad Mukherjee. देखिए ये सब क्वेश्चंस आप बिल्कुल याद कर लीजिए, ये सब क्वेश्चंस बार बार आपके Exam में पूछे जाएंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दसवां, नीति आयोग का गठन किस वर्ष हुआ था? डबल स्टार आप लगा लीजिए, ठीक है। तो नीति आयोग का गठन आपसे पूछ रहा है, तो नीति आयोग का गठन, ठीक। चलिए आपके पास चार ऑप्शन है, 2013, बी में है 2014, सी में है 2015 या डी में है 2016। तो 10 का आंसर क्या हो जाएगा? जी हाँ बिल्कुल सही है आपका, बी ऑप्शन आपका सही है 2014। 11 नंबर, शिमला समझौता किस वर्ष हस्ताक्षरित हुआ? उन्नीस सौ इकहत्तर, बी उन्नीस सौ बहत्तर, सी उन्नीस सौ तिहत्तर या डी उन्नीस सौ चौहत्तर। तो बताइए ग्यारह का आंसर क्या होगा? ग्यारह का आंसर बिल्कुल सही है आपका, option B is the right answer, nineteen seventy two. बारह नंबर, गरीबी हटाओ का नारा किसने दिया? Option A Indira Gandhi, B Rajiv Gandhi, C Kamaraj या डी सोनिया गांधी। बारह का आंसर बताइए क्या होगा? जी हाँ, बारह का आंसर हो जाएगा option C is the right answer, Indira Gandhi ji ने गरीबी हटाओ का नारा दिया। तेरह नंबर, चिपको आंदोलन से कौन संबंधित है? डबल स्टार कर लीजिएगा। Option A Sunita Narain, B Medha Patkar, C Sunderlal Bahuguna या डी इनमें से कोई नहीं। कई बार पेपर में पूछा है। तो तेरह का आंसर हो जाएगा option C is the right answer, Sunderlal Bahuguna. Question number चौदह, सूचना का अधिकार किस वर्ष अधिनियमित हुआ? ऑप्शन ए 2002, बी 2005, सी 2004 या डी 2006। बताइए चौदह का आंसर क्या होगा? तो चौदह का आंसर हो जाएगा option B is the right answer, 2005। पंद्रह नंबर, ब्रेजनेव किस देश के राष्ट्रपति थे? ऑप्शन ए सोवियत संघ, बी अमेरिका, सी फ्रांस या डी युगोस्लाविया। तो पंद्रह का आंसर हो जाएगा option A is the right answer, क्या हो जाएगा? सोवियत संघ। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करते हैं, गुटनिरपेक्ष राष्ट्रों का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? गुटनिरपेक्ष राष्ट्रों का प्रथम शिखर सम्मेलन, ऑप्शन ए New Delhi, B Cairo, C Havana, D Belgrade. तो सोलह का आंसर आपका क्या हो जाएगा? Option D is the right answer, क्या हो जाएगा भैया? बेलग्रेड हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करते हैं, सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? ऑप्शन ए उन्नीस सौ अट्ठासी, बी उन्नीस सौ नवासी, सी उन्नीस सौ नब्बे या डी उन्नीस सौ इक्यानवे। सत्रह का आंसर बताइएगा। तो सत्रह का आंसर हो जाएगा क्या? Option D is the right answer, उन्नीस सौ इक्यानवे। अठारह नंबर, यूरोपियन संघ कब अस्तित्व में आया? ऑप्शन ए उन्नीस सौ नवासी, बी उन्नीस सौ नब्बे, सी उन्नीस सौ तिरानवे या डी उन्नीस सौ चौरानवे। तो अठारह का आंसर आपका क्या हो जाएगा? Option C is the right answer, 1993। ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सार्क का मुख्यालय कहाँ है? Option A New Delhi, B Thimphu, C Islamabad या डी काठमांडू। तो उन्नीस का आंसर बताइए मेरे दोस्त। तो आंसर आपका हो जाएगा Kathmandu is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर बीस की बात करते हैं। बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन है? Option A Kanshiram, B Mayawati, C Satish Chandra Mishra या डी डॉक्टर अंबेडकर। तो बीस का आंसर आपका हो जाएगा option A is the right answer Kanshiram. ठीक है, इक्कीस नंबर, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? Option A Berlin, B the Hague, C Geneva, D इनमें से कोई नहीं। इक्कीस का आंसर जी हाँ बिल्कुल सही आपका the Hague is the right answer. बाईस नंबर, किस वर्ष झारखंड राज्य अस्तित्व में आया? ऑप्शन ए दो हज़ार, बी दो हज़ार एक, सी दो हज़ार दो या डी दो हज़ार तीन। बाईस का आंसर बताइए क्या होगा? तो बाईस का answer option A is the right answer दो हज़ार में। तेईस नंबर, भारत में नई आर्थिक नीति किस वर्ष शुरू की गई थी? ए उन्नीस सौ नब्बे, बी उन्नीस सौ इक्यानवे, सी उन्नीस सौ बानवे या डी उन्नीस सौ तिरानवे। क्वेश्चन थोड़ा स्पीड में ही बोल रहा हूँ ना कि आप लोग का समय बचेगा और आप लोग आंसर जल्दी जल्दी दीजिएगा। तो जी हाँ, तो तीस का आंसर आपका क्या हो जाएगा? Option B is the right answer nineteen ninety one. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो ये बताइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की बात करते हैं, भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ बावन, बी उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ चौवन या डी उन्नीस सौ पचपन। तो चौबीस का आंसर क्या होगा? तो चौबीस का answer option A is the right answer nineteen fifty two में हुआ था। पच्चीस नंबर डबल स्टार कर लीजिएगा। ताशकंद समझौता भैया कब संपन्न हुआ? ऑप्शन ए उन्नीस सौ बासठ, बी उन्नीस सौ चौंसठ, सी उन्नीस सौ छियासठ या डी उन्नीस सौ अड़सठ। तो पच्चीस का आंसर क्या होगा? तो पच्चीस का answer option C is the right answer उन्नीस सौ छियासठ। छब्बीस नंबर, राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, बी उपराष्ट्रपति, सी प्रधानमंत्री या डी मुख्य न्यायाधीश। ये कई बार बोर्ड में आपका पूछा हुआ है। तो छब्बीस का आंसर हो जाएगा option C is the right answer प्रधानमंत्री। सत्ताईस नंबर, भारत के पहले गृह मंत्री कौन थे? Option A Sardar Patel, B doctor Ambedkar, C K M Munshi या डी अब्दुल कलाम आजाद। तो सत्ताईस का आंसर आपका क्या हो जाएगा भैया? Option A is the right answer Sardar Patel साहब जी। ट्वेंटी एट, पाकिस्तान के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? ये तो भैया अपडेट क्वेश्चन है, इसका आंसर तो मैं बता के भी क्या करूंगा क्योंकि अभी तो भाई दूसरे हो गए हैं, तो इसका आंसर छोड़िए सर, इसका आंसर आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, Trinamool Congress किस राज्य का राजनीतिक दल है? Option A Uttar Pradesh, B Bihar, C Paschim Bengal या डी हरियाणा। तो ट्वेंटी नाइन का आंसर क्या होगा? ट्वेंटी नाइन का आंसर हो जाएगा option C is the right answer Paschim Bengal. Question number तीस की बात करते हैं, सुरक्षा परिषद के कितने देश जो है ना वह अस्थायी? ऑप्शन ए पाँच, बी सात, सी नौ, डी ग्यारह। तो तीस का आंसर क्या हो जाएगा भैया? तीस का आंसर हो जाएगा option A is the right answer पाँच। विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ए दस दिसंबर, बी एक मई, सी ग्यारह अप्रैल, डी बीस अक्टूबर। तो आंसर हो जाएगा दस दिसंबर। बत्तीस नंबर, बांग्लादेश के रूप में नया देश किस वर्ष अस्तित्व में आया?
तो ऑप्शन ए उन्नीस सौ सत्तर, बी उन्नीस सौ इकहत्तर, सी उन्नीस सौ बहत्तर या डी उन्नीस सौ तिहत्तर। तो बताइए बत्तीस का आंसर क्या होगा? तो बत्तीस का आंसर हो जाएगा भैया option B is the right answer nineteen seventy one. तैंतीस नंबर, राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए बारह, तेरह, इक्कीस या पंद्रह। तो तैंतीस का आंसर आपका हो जाएगा option A is the right answer क्या हो जाएगा भैया? बारह इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, निम्नलिखित में कौन भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे? Option A doctor Rajendra Prasad, B K M Munshi, C doctor Ambedkar या डी जवाहरलाल नेहरू। तो थर्टी फोर का आंसर क्या होगा? थर्टी फोर का आंसर हो जाएगा option C is the right answer, doctor Ambedkar साहब जी। भारतीय संविधान का निर्माण किसने किया? Option A doctor Ambedkar, B doctor Rajendra Prasad, D Sachchidananda Sinha, D Samvidhan Sabha. तो पैंतीस का आंसर हो जाएगा option D is the right answer, Samvidhan Sabha. छत्तीस नंबर, चुनाव आयोग किस प्रकार की संस्था है? ऑप्शन ए संवैधानिक, बी गैर संवैधानिक या सी संवैधानिक या डी इनमें से कोई नहीं। तो थर्टी सिक्स का आंसर हो जाएगा option D is the right answer, इनमें से कोई नहीं। अब बात करते हैं थर्टी सेवन नंबर, भारत में कार्यपालिका का संवैधानिक प्रधान कौन होता है भैया? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, बी राष्ट्रपति, सी मुख्यमंत्री या डी इनमें से कोई नहीं। थर्टी सेवन, थर्टी सेवन का आंसर हो जाएगा option B is the right answer, राष्ट्रपति। भारत में कार्यपालिका का संवैधानिक प्रधान पूछ रहा है, वास्तविक पूछेगा तो चले जाइएगा प्रधानमंत्री जी के पास, वो आंसर आपका हो जाएगा। भारत में कुल कितने राज्य हैं? अब इससे आसान क्वेश्चन क्या होगा? ऑप्शन ए अट्ठाईस, बी उनतीस, सी तीस, डी इकतीस। राइट आंसर हो जाएगा option A is the right answer twenty eight. Thirty nine, न्यायिक पुनर्विलोकन का अधिकार किसके प्राप्त है? ऑप्शन ए उच्च न्यायालय, बी सर्वोच्च न्यायालय, सी संसद या डी राष्ट्रपति। राइट आंसर हो जाएगा option B is the right answer, सर्वोच्च न्यायालय। ठीक है, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस, इस समय भारत में कौन सी दलीय व्यवस्था है? ऑप्शन ए एक दलीय, बी द्विदलीय, सी बहुदलीय, डी इनमें से कोई नहीं। तो ये आंसर तो भैया आपने दे दिया होगा, option C the right answer, बहुदलीय व्यवस्था। इकतालीस नंबर, संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? Option A Acharya Kripalani, B Raj Narayan, C Chandrashekhar या डी जयप्रकाश नारायण। फोर्टी वन का आंसर हो जाएगा option D is the right answer, Jayaprakash Narayan. Forty two, SAARC की स्थापना किस वर्ष की गई थी? Option A nineteen seventy, B nineteen eighty, C nineteen eighty three या डी नाइनटीन एटी फाइव। तो राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी टू का उन्नीस सौ पचासी इज द राइट आंसर. ठीक है, फोर्टी थ्री की बात करते हैं, सौराष्ट्र किस राज्य का अंग है? Option A Maharashtra, B Rajasthan, C Karnataka, D Gujarat. सोचिए सोचिए मेरे दोस्त क्या आंसर होगा। तो आंसर आपका हो जाएगा फोर्टी थ्री का ए महाराष्ट्र। फोर्टी फोर, बिहार विधानसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? ऑप्शन ए छः वर्ष, बी पाँच वर्ष, सी चार वर्ष या डी सात वर्ष। क्वेश्चन देखने के बाद यदि आपने polity पढ़ा होगा तो इसमें कुछ दम है सर, आप आंसर आराम से दे दीजिएगा। फोर्टी फोर का आंसर हो जाएगा option A is the right answer, क्या हो जाएगा भैया? छः साल। पैंतालीस नंबर, किस देश का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है? ए अमेरिका, बी रूस, सी भारत या डी जर्मनी। तो फोर्टी फाइव का आंसर हो जाएगा क्या? सबसे बड़ा पूछ रहा है ना तो भारत हो जाएगा। फोर्टी सिक्स, कौन संविधान संशोधन शहरी स्थानीय शासन से जुड़ा है? ए पचहत्तर, बी चौहत्तर, सी तिहत्तर या डी बहत्तर। बताइए फोर्टी सिक्स का answer option B is the right answer seventy four. Note कर लीजिएगा कॉपी में।
अब बात करते हैं 47 नंबर, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम एशियाई महासचिव कौन थे? Option A Ban Ki moon, B U Thant, C Kofi Annan या डी बुतरस घाली। तो 47 का आंसर हो जाएगा option A is the right answer Ban Ki moon. ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? ऑप्शन ए सरपंच, बी मुखिया, सी वार्ड सदस्य या डी इनमें से कोई नहीं। तो 48 का आंसर हो जाएगा option A is the right answer sarpanch. 49 Bharat द्वारा सफल परमाणु परीक्षण कब किया गया? Option A 1971, B 1974, C 1980 या डी 1998। तो 49 का आंसर हो जाएगा option B is the right answer. अच्छा 49 दूसरा पूछ रहा है ना, तो दूसरा भारत द्वारा दूसरा सफल परमाणु परीक्षण, तो ये हो जाएगा उन्नीस सौ अंठानवे, D is the right answer. पचास नंबर, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? A Rabri Devi, B Sonia Gandhi, C Pratibha Patil या डी इंदिरा गांधी। तो राइट आंसर हो जाएगा सी प्रतिभा पाटिल। किस भारतीय राज्य का अपना संविधान था? A Manipur, B Nagaland, C Himachal Pradesh, D Jammu Kashmir. तो Jammu Kashmir is the right answer. SAARC में कितने सदस्य देश हैं? ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा option D is the right answer eight. जिसका ट्रिक है ना कि बीबी सपने में आई, बीबी सपने में आई, मैंने शॉर्ट्स में अपलोड किया है, इसका ट्रिक देख लीजिएगा। बी से भूटान, बी से बांग्लादेश, ए से श्रीलंका, ए से अफगानिस्तान, पी से पाकिस्तान, एन ई से नेपाल और एम से मालदीव और आई से इंडिया हो जाएगा। तो ये बेहद ही आसान सा ट्रिक है, आप देखिए, उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। 53 भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना? 1945, बी उन्नीस सौ सैंतालीस, सी उन्नीस सौ पचास या डी उन्नीस सौ बावन। तो 53 का आंसर आपका हो जाएगा option A is the right answer 1945। 54 Janata party के शासनकाल में भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? A Chandrashekhar, B Charan Singh, C Morarji Desai या डी इनमें से कोई नहीं। तो 54 का आंसर बताइए सर क्या होगा? 54 का answer option C is the right answer Morarji Desai. पचपन नंबर, किस प्रधानमंत्री ने मंडल आयोग की सिफारिशों को लागू किया? Option A VP Singh, B Atal Bihari Vajpayee, C Indira Gandhi या डी मोरारजी देसाई। तो पचपन का आंसर हो जाएगा option A is the right answer VP Singh. 56 की बात करते हैं, ज़्यादा नहीं है, बस दो चार क्वेश्चन और हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? Option A Mahatma Gandhi, B Seemant Gandhi, A O Hume या डी लॉर्ड माउंटबेटन। तो 56 का आंसर क्या होगा बताइएगा। Option C is the right answer A O Hume. संतावन नंबर बात करते हैं भैया कि संविधान संशोधन द्वारा महिलाओं को पंचायत में आरक्षण प्रदान किया गया। ए बयालीसवां, बी चौवालीसवां, सी पैंसठवां या डी तिहत्तरवां। भाई सेवेंटी थ्री, तो ये तो सर बेहद ही आसान है, option D is the right answer seventy three. Euro निम्नलिखित में से किस देश की मुद्रा है? ऑप्शन ए सार्क देश की, बी पाकिस्तान की, सी यूरोपीय की या डी इनमें से कोई नहीं। तो 58 का आंसर हो जाएगा option C is the right answer यूरोपीय संघ की। 59 निम्न में से कौन से एक देश नहीं है? म्यांमार, भारत, हांगकांग या चाइना? बताइए। तो Hong Kong is the right answer. और एक का भैया आप जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि उल्फा एक आतंकवादी संगठन है, कहाँ का है? श्रीलंका, पाकिस्तान, भारत या रूस? तो 60 का आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर जवाब दीजिएगा। तो ये आपके हो गए टॉप 60 क्वेश्चंस। इसकी तैयारी आप लोग बढ़िया से कीजिएगा और दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके, सभी के सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट आपके हैं polity का। और अगले वीडियो के लिए सर आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके, धन्यवाद सर।